पसकार NGTV मध्यप्रदेश 36 गर देख रहे हैं आप में हूँ आपके साथ रितुसिंग अचले ग्राउंड रिपोर्ट की शिरुवात करते सबसे पहली रिपोर्ट पर नज़र डालते हैं मध्यप्रदेश सरकार 3 जुलाई को अपना बजट पेश करने जा रही है इस बजट को लेकर हर वर्ग को सरकार से अलग-अलग अपेख शाय है प्रदेश के किसानों को इस बार बजट से किस तरह की उमीदे हैं इस पर हमारे समवादाता जफर मुलतानी ने आगर मालबा कृशिपणी में अपने उपज लेकर आए किसानों से बात्रिप किया क्या कुछ किसान कह रहें आपको भी सुनवाते हैं तीन जुलाई को सरकार बजट पेश करने जा रही है बजट यानि कि साल बर का लेखा जो का आने वाले एक साल में सरकार क्या क्या प्रोग्राम पर कितना कितना खर्च करने वाली है कितना मुनाफ़ा हुआ, कितना घटा हुआ, ये सब बजट में दिया जाता है बजट में तमाम बाते की जाती है, हर वर्ग की बात की जाती एक वर्ग ऐसा भी है, जो हमारी थाली तक अनाश पोचाता है यानि देश का अन्नदाता किसान, किसान लोग यहाँ पर आप मौजूद है, यह वो जगा है, आगर मालवा की क्रशी मंढ़ी जान किसान लोग अपनी उपज बेचने के लिए आते हैं, और यहां जब उपज बिक्ती है, वो किसान के जेव में पेसा जाता है, यहीं से तैय हो अलाय कृषि दिए की भी बात होगी तोमाम सरकार क्ररशी कल्यान की बहुत सारी बातें करते हैं आप क्या उम्मेद करते हैं कि यहीं बज़ट की है आप पूछ प्रेदी जिरे बंज़ट इसंदे हो पूछें लेकिन यदि आप हमारी हमदर्दी एक रुपए है एसी हर चीज की और हमारी आज तक लागत नहीं जोड़ी गई इसको लागत जोड़ी जाए हमारी हंकई जूताई वगएरा बजली का बिल वगएरा सब जोड़ करके हमारा मुल्य ते क्या जाए पाउदान होना चीजिन के लिए आपका नम बताईए रागु सिंच जोड़ी आप ये बजट जो है क्या उमीद है किस तरह की उमीद आप रखते है कि क्या दाम के बारे में या किसानों के लिए कोई विशेश पेकेज के उमीद हैं आप आज हमारा कहना है कि लागत का दार प लारे में सरकार ये ही द्यान देना जीए कि आपका और किसान के लाओ समय आपके रहा है किते किसान की अनूंबह है आपके बाद के लिए नहीं, मतलब भाव्ल भाव में गठा खा रहे हैं, हर किसान, हर किसान भाव में, और लागड तो परियाब तो आप मतलब मीन रही, डिजल, टेक्टर, आखना, जोतना, बोना, बिल्कुल भाव्ल भाव तो मील इनी रहा है, और अभी दो साल से इतना कम मिल रहा है जिनका च्छाति भाद लगा के पोछो किसान से किया हो हार चाल हो रहे है और वाकि ये सोया बीन में भी मतलब एत्तों कम भाव के हच से जागा बहे यो तो कोई भावी नहीं है इसलिए बहाव बहुत कम तेल काफी मेंगा उसकी मुकाबले में जिससे तेल निकलता है उसका दाम काफी कम मिलता किसानों को आप बताइए कि आप क्या देखते हैं इस बजट से क्या उम्मीद सरकार से आपको कुछ भी उमेद क्या है हमार वाव जो है वो आना चाहिए हमें और सभी लागत मिलनी चाहिए ये हैं तो आन किसान की एक समस्या यही है कि जब इनके पास बीज होता है तब जो है वो सस्ता होता है लेकिन जब ये खरीदने जाते रहा है तब मेंगा मिलता है आपका नम बताओ दौदा तो मेरा नाम सरदार भी करही है ठीक है और बिज लेने को जाएं तो साड़ा छेजार मिलते हमें ठीकिन तो अब किसान क्या करेगा या बताओ फसल रशन कांदा भी बीट गए अब के स्यावी नफ तक रखी वो भी यही से स्टतिम जाएगा किसान क्या करेगा कितना पैसिना बहता है किसान जो करता है वो जानता है तो मिनिमम्म सपोर्ट प्राइस की बात करती है नियंतुम समर्थन मुल्य की तो आपको पूर्ता है कितना मिल पाता है आप लोगो को कैसे एक विगा में मिनियंतुम समर्थन मुल्य जो आपका जो होता है वो सरकार टे करती है तो उसमें भी आपको प हाँ एसाथ हो यह आप तक आज तक नहीं हुआ हाँ खरीदी जो सरकार तो करती है लेकिन किसानों से कब करती हैं में कहा मिलता इतना मुलिया ते गाउं पच्छी सो का भी किरिया 2200 का लिए सरकार ने हैं कम से कम तो ग्यों तीन हजार प्या कुंडल अगर खरीदी सरकार तो अब के पेदावारी में भी कर ता है साथ कुंडल भी को है सबके खात का भाव अनप्छना उत्पादम भी कम एपके कोई सब्सक्ति लोग किसी के द्रस कुंडल को उत्पादम हुआ पति कि और साल की सवय बीन बेठक भी जादा दी एलके तो अपने बाव में बगाठो बेठक में बगाठो आने सरकार ने उनकी डेपिक हाथ को भाव बढ़े दी अब अपने देनों करफान के हाथ लावात पैसा अपने लाणों पड़े देनों पड़े तो असो अमार वाव भी सही सार चलाओ तो अपने लोग यहाओं का और स्वेभी ने उनके बगाएन जाएं तो वर्याव भी देखोंता हुआं तो अनपरकार्थी किसान सरकार दियान देननों चीये अर्मस्ट पर बाहाव लाव लाणू चीये दो किसान नापमार खृत जोड़ी नना जोडी दो तो परकार शरकार द परसन मुना पची है हमें, दो परसन मेरे किसान को मुना पमिलेगा, तो सकतर मुई जागा, अब गाटा का सोधा कर रहे हैं, तो लागत के इसाफ से खर्च जोड़ के जो नियुनतम समर्थन मुल्य वो सरकार ते करें, ये आम तोर तो किसानों की भावना निकल के आई है, अगर मालवा से केमरा सयोगी रोशन के साथ जफर मुल्तानी एंजी टीवी है, तो नए कानूनों के संबल में बात करना के लिए हमारे साथ जिले के पुलीस कप्तान मीरत कुमार सिंग्री सर, पताइए किस तरह से परिवर्तान आप देख रहे हैं और लोगों तक पहुचा आए के लिए हम लोगों ने आई एक समीनर किया है, यहाँ पर तीनों गदानों के बारे में जो परवतन हुआ है, उन संबन के पारे में बाताए गया है, विसे बस्ती के बारे में बाताए गया है। जो भारती ये नागरेक स्वस्क्स सहता है और भारती ये नियाय सहता है, इसे के नियाय दिलाने की और इसी उम्मीद इस नियाय कानून से की जा रही है. आगर मालवासे केमरा सहयोगी रोशन के साथ जफर मुलतानी एंडी टीवी ही.